Hello friends, cook with Bhavana में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, गर्मियों का मौसम चल रहा है और गर्मियों के मौसम में पॉप्सिकल या लॉलीज खाना सभी को बहुत अच्छा लगता है। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही रिफ्रेशिंग लेमन मिंट लॉलीज या lemon mint popsicle, जिसे बनाना भी बहुत आसान है और उसकी सामग्री भी हमें घर में इजीली मिल जाती है। तो हम फटाफट लॉलीज बनाना शुरू करते हैं और उससे पहले यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप उसे सब्सक्राइब कीजिए और पास ही दिए गए बेल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाएंगे। चलिए हम टेस्टी टेस्टी लॉलीज बनाना शुरू करते हैं।
लेमन मिंट लॉलीज बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए तीन कप पानी। ये यहाँ पर हमने तीन कप पानी ले लिया है। फिर हमें यहाँ एक नींबू लेना है और इसका हमने लेमन जेस्ट निकालना है, यानी इसका जो छिलका है उसे इस तरह से एक ग्रेटर की सहायता से हमें लेना है। इस तरह से चारों तरफ से आप इसका अच्छे से निकाल लीजिए छिलका। यहाँ हमने पूरा लेमन जेस्ट ले लिया है इस तरह से एक नींबू का। अभी हमें यहाँ हमने वन फोर्थ कप कटी हुई पुदीने की पत्तियाँ ले ली है, ये हम इसमें डाल देंगे ताकि अच्छा फ्लेवर मिले हमारे पॉप्सिकल को। और इसके बाद हम इसमें एक से दो ड्रॉप ग्रीन फूड कलर की डाल देंगे ताकि हमारी लॉलीज को बहुत अच्छा कलर मिल जाए। ये optional है पूरी तरीके से, यदि आप डालना चाहें तो डालें वरना ना डालें। यहाँ हमने आधा कप चीनी ले ली है, ये हम इसमें डाल देंगे। यहाँ हमने गैस ऑन कर दिया है, अभी हम इसे चला लेते हैं। चीनी घुलने तक और इसमें उबाल आने तक हमें इस, हमें इसे पकाना है। इसमें मेज़रमेंट का आपको खास ख्याल रखना है। यदि आप कप ले रहे हैं या फिर आप कोई भी ग्लास ले सकते हैं, जैसे तीन ग्लास आपने पानी लिया है या तीन कप पानी लिया है तो आधा कप आपको उसमें चीनी डालनी है। हाँ, इसमें उबाल आने लग गया है और यहाँ हमें वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर लेना है। तो इसे हम थोड़ा सा पानी लेकर के और इसमें घोल लेते हैं और उसके बाद हम इसमें डालेंगे। इसका टेक्सचर हल्का सा गाढ़ा करने के लिए ये कॉर्नफ्लावर हमारा घुल चुका है, अब हम इसमें डाल देते हैं।
अभी हम पाँच सात मिनट इसे और पकाएंगे। यह हमारा लिक्विड काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, तो हमें अभी इसे इतना ही पकाना है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा और टेस्ट अच्छा बढ़ाने के लिए यहाँ मैंने आधी छोटी चम्मच काला नमक ले लिया है, जो हम इसमें डाल देंगे। और थोड़ा चटपटा टेस्ट लाने के लिए यहाँ वन फोर्थ टीस्पून मैंने काली मिर्च पाउडर ले लिया है, वो हमने इसमें डाल दिया है। मिक्सचर को हल्का सा ठंडा कर लीजिए। उसके बाद हमें ये one fourth cup lemon juice इसमें डालना है। अभी मिक्स कर लेते हैं हम इसे अच्छे से और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स, अभी हमारा ये जो मिक्सचर है वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अभी हम एक छलनी की सहायता से इसे दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। हमने अभी इस लिक्विड को तैयार कर लिया है छान करके, और यहाँ मैंने इस तरीके के पॉप्सिकल मोल्ड ले लिए हैं और यहाँ मैंने दो कुल्फ़ी के मोल्ड भी ले लिए हैं। और यदि इन दोनों में से आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप प्लेन ग्लास में भी जमा सकते हैं इसे, और या जो पेपर कप्स आते हैं उनमें भी आप इसे डाल करके और जमा सकते हैं। तो अभी हम इसे मोल्ड में डाल देते हैं। तो अभी हमने घोल को मोल्ड में डाल दिया है और इसकी कैप हम लगा देते हैं। यहाँ कुल्फ़ी के जो मोल्ड हमने लिए हैं उसमें ये कवर नहीं लगाना है, इसे हम फॉइल पेपर से कवर करेंगे। यहाँ हमने इसे फॉइल पेपर से कवर कर लिया है और छोटा सा हम यहाँ कट लगाएंगे और उसमें जो हमारी icecream स्टिक है वो हम इसमें डाल देंगे। यदि आपके पास icecream स्टिक नहीं है तो आप जो स्पून होता है हमारा उसके पीछे वाले पार्ट को इस तरह से इसमें डाल के भी काम में ले सकते हैं। तो अभी हमारी लॉलीज फ्रीज़र में जाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो अभी हम इसे आठ से दस घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे या फिर आप ओवरनाइट भी इसे रख सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी लेमन मिंट लॉलीज बनके बिल्कुल तैयार हैं। इसे ओवरनाइट हमने फ्रिज में रख दिया था, फ्रीज़र में। तो अभी हम इसे मोल्ड से निकाल लेते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, एक बाउल ले लीजिए, उसमें पानी, नॉर्मल टेम्परेचर का पानी भर लीजिए और इसे एक मिनट के लिए हम इसमें छोड़ देंगे। एक मिनट बाद हम इसे इसमें से निकाल लेंगे।
ये देखिए हमारी लेमन मिंट लॉलीज कितनी प्यारी बनके तैयार हो गई हैं।
फ्रेंड्स, हमारी खूबसूरत सी लेमन मिंट लॉलीज बनके बिल्कुल तैयार हैं। ये देखने में जितनी सुंदर है उतनी ही खाने में भी टेस्टी है। तो आप भी लेमन मिंट लॉलीज बनाइए, खाइए और अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में।